आज हम बनाएंगे डोकला आपको लग रहा होगा डोकला बनाना तो कितना असान है पर अगर उसमें कुछ बातों का खयाल ना रखा जाए तो डोकला अच्छा नहीं बनता है तो उसके लिए हमने आपे बेसन को चान लिया बेसन को चानना बहुत जरूरी है और उसके बाद हम हमने इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट जालना है और बेटर मारा बहुत तपला भी नहीं ऑना चाहिए बहुत थिक पी नहीं होगा चाहिए इसमें थोड़ा सा ओयाल डालेंगे एक से घेड स्पून और मिक्स कर लेंगे इशके बाद हमें 15-20 मिन तक धक डखक और साइड मे लिए आपको भी तैन से धाल राटन अच्छे से इकॉल कर लेंगे और उसके बाद हम इसे स्टीम करेंगे की इसमें करने के लिए भाड़ा नगा पानी लिया था इसमें आपे स्टेंड रख लिया है और धकर 10-12 मिल कर ने पर हम डूद्ध पकाये रिजमें और और पनी डाल रिख रिख बून, एक नमक डाले और एक से तेबल स्पून्स में कीकट है और एक से दो बॉयल आने के बाद हम इसे बंद करके ठंडा कर लेंगे हम चेक करते हैं यह देखिए धोकला हमारा रेडी हो चुका है और इसे हमने निकाल लिया है और इसे बहुत ही सॉफ्ट बना है कट करने से आपको पता चल रहा होगा और इस पे अब हमें डालना है इसके उपर डालते है यह तड़का डालने के बाद ना धोकला जो है और भी सॉफ्ट हो जाता है थोड़ी हरी मेज डालेंगे उपर से अधिये रहा हमारा सुपर सॉफ्ट और सुपर डिलीशियस धोकला बनके रेडी आप भी बनाएं खाएं इंजॉय कीजिए और तब फड़ी सते हैंज बनाएं?